Hello everyone, welcome to my channel. आज हम बनाएंगे ये डिज़ाइनर velvet shawl. ये एक पार्टी वेयर शॉल है, सो आप अपनी किसी भी ड्रेस के साथ बना सकते हैं। तो देखिए ये जो इसके कॉर्नर है वो हम फिनिशिंग से बनाएंगे, बहुत ही आसान है। तो इसको बनाने के लिए यहाँ पर मैंने ढाई मीटर माइक्रो वेलवेट ले लिया है। वेलवेट आप किसी भी तरह का ले सकते हैं। और इसके ऊपर जो हम लगाएंगे ये डिज़ाइनर लेस ली है आठ मीटर। सो ये वेलवेट लेस है जिसके ऊपर जरी और सीक्वेंस वर्क है इस तरह से, तो टोटल आठ मीटर है। इसके बाद ढाई मीटर वेलवेट फैब्रिक में से हमने देखिए डबल फोल्ड करके रखा है और इसकी जो लंबाई है डबल फोल्ड करने के बाद पैंतालीस इंच है, यानी टोटल जो लेंथ है किनारे वाली साइड से वो नब्बे इंच है। तो ये किनारे वाली साइड है। तो मैंने सवा दो मीटर की ये शॉल ली है, आप ढाई मीटर भी ले सकते हैं। इसके बाद अरज़ यानी चौड़ाई जो रहेगी हमारे शॉल की वो बयालीस इंच है। हालांकि आप इसकी चौड़ाई में थोड़ा बहुत कम या ज़्यादा कर सकते हैं। हैवी साइज़ है तो आप थोड़ा ज़्यादा ले लीजिए और स्मॉल स्मॉल साइज़ है तो आप थोड़ा कम कर लीजिए। तो मैंने बयालीस इंच ले लिया है। अब जितनी चौड़ाई और लंबाई हमने ले ली है इसको हमने कट कर लेना है। तो जो मार्क किया था ये देखिए कट कर लिया है। साइड से जो फैब्रिक बचा है इसके साथ जो मैं डिज़ाइनर कुर्ती बनाऊंगी ये फैब्रिक उसमें मैं यूज़ कर लूँगी। फ़िलहाल ये देख लीजिए ये हमारा सवा दो मीटर का वेलवेट का जो शॉल है वो कट हो चुकी है। और ये जो चौड़ाई है अरज़ है ये बयालीस इंच है और सवा दो मीटर की ये लंबाई है। और इसके साइड जो दूसरी साइड में हमारी किनारी है वो भी मैं कट कर लूँगी। तो इसके ऊपर हमने किनारी को नहीं रखना है और अब हम हमने लेस लगानी है। तो देखिए लेस लगाने से पहले मैं आपको दिखा देती हूँ। ये हमारी जो लेस है कुछ इस तरह से है, बहुत ही ब्यूटीफुल लेस है। ये वेलवेट लेस है, इसके ऊपर जरी और सीक्वेंस वर्क है। लेस का डिज़ाइन आप अपने हिसाब से ले सकते हैं। मेरी लेस की जो चौड़ाई है वो पौने तीन इंच है। यहाँ पर अगर आपके लेस की चौड़ाई कम है तो आपको दो तरह की लेस मिलाकर लगानी होगी। फ़िलहाल मैं एक लेस लगाकर दिखा रही हूँ और आपको मैं फिर से दिखा देती हूँ। जो हमने शॉल कट की है इसके दोनों साइड की किनारियाँ हमारी कट हो चुकी हैं, तो यहाँ पर हमने किनारी को नहीं रखना है। इसके बाद लेस लगाने के लिए हमने शॉल की रॉन्ग साइड को ऊपर रखना है। तो कुछ इस तरह से हमने फैब्रिक को रखना है। नीचे की साइड यानी डिब्बी में हमने वेलवेट के कलर का थ्रेड लिया है और ऊपर जो नीडल है उसमें मैंने गोल्डन कलर का थ्रेड लिया है क्योंकि हमारी लेस पर गोल्डन वर्क है। तो ऊपर हमने गोल्डन धागा डाल लिया है और नीचे वेलवेट के कलर का धागा लिया है। अब हमने लेस लेनी है, तो लेस की जो सीधी साइड है वो हमने अपने वेलवेट फैब्रिक की रॉन्ग साइड पर इस तरह से रखनी है। अब देखिए इसका जो दबाव है वो हम ज़्यादा नहीं लेंगे। तो यहाँ पर इसको सिलने के लिए सिर्फ मैं क्वार्टर इंच ही लेस को इसके ऊपर रखूँगी शॉल के, और बस इस पर सिलाई लगा देंगे।
तो आगे जो हमारी पूरी लेंथ है मैं सीधा सीधा इस तरह से सिलाई लगाती जाऊंगी। अब देखिए शॉल के जो कॉर्नर बनाने हैं वो देखिए कितने आसान है बनाने। इससे पहले आपने कहीं भी नहीं देखा होगा, इतने आसान तरीके से आप कॉर्नर बना सकते हैं। तो यहाँ कॉर्नर पर आकर हम आधा इंच फैब्रिक को रखेंगे और उसके बाद कपड़े को भी घुमा देंगे और उसी के साथ साथ इस तरह से लेस को घुमा देंगे। लेस में अलग से हमने कोई भी प्लेट या चुन्नट नहीं डालनी है, डायरेक्ट हमने इसको घुमाना है और सिलाई करनी है। जब हम इस पर सिलाई करेंगे तो पीछे आप देखेंगे ये इस तरह से कॉर्नर बनेगा, कुछ इस तरह से। ये देखिए नीचे फैब्रिक में आप देख सकते हैं बिल्कुल सीधा है और इसी तरह से हमने लेस भी बिल्कुल सीधी रखी है। सिर्फ हमने लेस को घुमाना है और कुछ नहीं करना। बाकी इस तरफ भी सीधा सिल देंगे और सेम यही तरीका हम इस कॉर्नर पर भी करेंगे। ये देखिए कपड़े को घुमाया और फ़ौरन हम इसको लेस को इस तरह से घुमा देंगे। लेस में कोई चुन्नट सिलवट नहीं आनी चाहिए, बस लेस का जो किनारा है सीधा रखना है। और ये देखिए यहाँ भी बिल्कुल इसी तरह से कॉर्नर बनने लगा है इस तरह से। और नीचे के फैब्रिक में कोई भी झोल सिलवट नहीं आई है। बस आगे भी हमने इसको सीधा सीधा इसी तरह से सिलते जाना है। दबाव जो है वो आप उतना ही रखिए जितना आपने स्टार्टिंग में रखा है। ये लीजिए हम तीसरे कॉर्नर पर आ गए हैं और यहाँ भी मैंने बिल्कुल इसी तरह से लेस को घुमाया है फैब्रिक के साथ। अब तीन कॉर्नर तो आपने देख लिया हमने किस तरह से घुमाकर बनाए हैं। उसके बाद यहाँ आकर हमने लेस को कट करना है। तो इस साइड में कॉर्नर नहीं बन पाएगा क्योंकि ये यहाँ पर लेस के दोनों सिरे हैं। अब जहाँ तक हमारा फैब्रिक है बस यहाँ पर सिलाई करनी है, दोनों लेस के ऊपर एक दूसरे के साथ सिलाई नहीं करनी। अब यहाँ से धागे को कट कर देंगे। इसके बाद देखिए ये देखिए हमने एक लेस कुछ इस तरह से लगाई है। अब इसको सीधी तरफ टर्न करेंगे और यहाँ से जो हमने आधा इंच एक्स्ट्रा छोड़ी है लेस, इसको इस तरह से घुमाएंगे और आधा इंच अंदर की तरफ फोल्ड कर देंगे। इसके बाद ये लेस भी हम सीधी तरफ कर देंगे और अब हमने सिर्फ ये वाला कॉर्नर बनाना है इस तरह से। ये देखिए अंदर की तरफ हमने दोबारा फोल्ड कर दिया है और ये देख सकते हैं आप कितनी फिनिशिंग से ये हमारा कॉर्नर बना है। तो बस हमने यही वाला जो साइड का कॉर्नर है इसको हमने सेट करना है और बहुत ही आसानी से सेट हो जाएगा, इसमें ज़्यादा कुछ नहीं है जैसा कि आप वीडियो में देख सकते हैं। बस कॉर्नर को हमने वी शेप में अंदर की तरफ फोल्ड किया और इसको डबल करके स्टिच कर दिया। अब आती है इस साइड की बारी। तो यहाँ नीचे कोई भी सिल्वर झोल नहीं आना चाहिए, अच्छे से हाथों से चेक कर लीजिए। और अब हमने लेस के किनारे पर सिलाई लगानी है। सो नीचे से ये देख सकते हैं आप फैब्रिक जो है वो सीधा होना चाहिए और जो सिलाई है वो किनारे पर रहेगी। हाथों की हेल्प से हम थोड़ा थोड़ा सेट करेंगे और सिलाई करेंगे। हालांकि इसको सिलते हुए कोई भी दिक्कत इशू नहीं आएगा, बहुत ही आसानी के साथ ये लेस सिल जाएगी। तो अब हमने ये पहला कॉर्नर बनाना है इस साइड से। ये कॉर्नर बनाना देखिए आप कितना आसान है। लेस को सीधी तरफ टर्न करेंगे ऐसे करके इस तरह से, इसके बाद यहाँ पर लेस अंदर की तरफ जितनी जाएगी हम उतना अंदर गहराई तक लेकर जाएंगे ऐसे करके, और बस ऐसे कर ये हमारा कॉर्नर जो है वो फिक्स हो गया। ये देखिए कितनी आसानी के साथ हमारा कॉर्नर बना है। यहाँ तक सिलाई करेंगे, उसके बाद अंदर की तरफ सिलाई लेकर जाएंगे और इस सिलाई को दोबारा इसके ऊपर कर देंगे। तो बस यहाँ पर देखा आपने, बहुत ही आसान है ये कॉर्नर बनाना। अब बाकी की सिलाई हम सीधा कर लेंगे और फिर से ही हमारा वही कॉर्नर आ जाएगा जब हम सिलाई करेंगे। ये देखिए फिर से हम लेस को सीधी तरफ फोल्ड करेंगे ऐसे करके, और अब जो है हमारी लेस इस तरह से अंदर तक जाएगी और बस यहाँ पर हमने सिलाई करनी है। सो फ्रेंड्स, ये जो सिलाई की है मैंने नॉर्मल नीडल के साथ की है, क्योंकि इसकी जो सिलाई है वो हम लेस पर ही कर रहे हैं, वेलवेट पर नहीं कर रहे हैं। बट अगर आपकी मशीन वेलवेट फैब्रिक पर अच्छी सिलाई नहीं देती तो आपको किसी भी तरह का वेलवेट फैब्रिक सिलने के लिए ग्यारह नंबर के नीडल की ज़रूरत होगी। और यहाँ पर हमारा ये लास्ट कॉर्नर है, तो बस लेस को हमने इस तरह से फोल्ड कर दिया और ये बन गया हमारा लास्ट कॉर्नर। अब एक चीज़ मैं आपको और दिखाऊंगी, तो ये जो लेस है ये मैं सीधी तरफ करके लगा रही हूँ, हालांकि नीचे कोई भी झोल सिलवट नहीं आया है। ये देखिए जो इसकी रॉन्ग साइड है बहुत ही फिनिशिंग के साथ स्टिच हुई है, कोई भी सिलवट झोल नहीं आया है। इनकेस आपको सिलते हुए ये प्रॉब्लम हो, यानी नीचे की तरफ झोल आए या कपड़ा उरेब में हो जाए, सिलवटें आ जाए, तो आपको क्या करना है, तो वो चीज़ मैं आपको अब बताऊंगी। तो पहले देख लीजिए, मैं अपना पूरा ये जो शॉल है चारों तरफ से घुमा कर दिखा रही हूँ। बहुत ही फिनिशिंग के साथ हमारा नीचे का जो फैब्रिक है वो स्टिच हुआ है। अगर आपके साथ ये प्रॉब्लम आती है कि नीचे का कपड़ा झोल मार रहा है, सिलवटें आ रही हैं, तो आपको क्या करना है, ये जो लेस है पहले आप कॉर्नर सीधी तरफ करके बना लीजिए, सेट कर लीजिए चारों कॉर्नर। उसके बाद लेस को आप इस तरह से स्टिच कर सकते हैं, यानी कपड़े की जो रॉन्ग साइड है वो ऊपर कर लीजिए और लेस की जो साइड है वो नीचे कर लीजिए। अब यहाँ से आपको अच्छे से दिख रहा है आपके फैब्रिक में कोई भी सिलवट झोल नहीं है। और फिंगर की हेल्प से हम जब इसको टच करते हैं तो हमारा हमें फील हो रहा है कि जो लेस है वो कहाँ पर है। तो मैं जब फिंगर से टच कर रही हूँ तो यहाँ पर मैं फील कर सकती हूँ कि लेस की जो किनारी है वो कहाँ पर है। तो बस हमने कपड़े को सीधा करते जाना है और सिलाई करती जानी है। तो यहाँ पर इस तरह से सेट करेंगे और उतनी ही दूरी पर हमने सिलाई करनी है, हाथों से टच करते हुए लेस को, यानी लेस के किनारे पर हमने ये सिलाई करनी है और कोई भी सिलवट झोल नहीं आएगा। बहुत ही आसानी के साथ ये जो लेस है आपकी शॉल पर लग जाएगी, यानी जो आपका वेलवेट डिज़ाइनर दुपट्टा है वो बहुत ही आसानी से बनेगा। और वीडियो में दिखाए गए पहले तरीके को भी आप फॉलो कर सकते हैं। तो लीजिए यहाँ आकर हमारा ये जो स्टिच है वो कंप्लीट हो गई है। अब इसको निकाल लेते हैं। सो गाइज़, अगर आप वेलवेट कपड़ा स्टिच कर रहे हैं या कोई ड्रेस बना रहे हैं तो उसके लिए आप 11 नंबर नीडल का यूज़ कीजिए। हालांकि दुपट्टा बनाने में आपको 11 नंबर की नीडल का यूज़ नहीं करना पड़ेगा, क्योंकि ये जो सिलाई है वो हम पूरा लेस पर ही करेंगे, वेलवेट फैब्रिक पर डायरेक्ट नीडल नहीं चलेगी। इस डिज़ाइनर शॉल के साथ जो मैंने पार्टी वेयर वेलवेट ड्रेस बनाई है उसका वीडियो भी आप ज़रूर देखना, वो मैंने ट्रेंडिंग डिज़ाइन बनाया है। उस वीडियो का लिंक आपको इसी वीडियो के first pin comment, description box और एंड स्क्रीन पर मिल जाएगा। तो इसकी जो ड्रेस है वो मैं अपने सेकंड चैनल ज़ैदी ट्रेंडी फैशन पर पोस्ट कर रही हूँ, वहाँ से आप देख सकते हैं। सो फ्रेंड्स, यहाँ आकर वीडियो कंप्लीट होती है। उम्मीद करूँगी ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अब तक आपने इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लिया होगा। तो चलिए यहाँ आकर वीडियो कंप्लीट होती है, मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए bye, take care, thanks for watching this video.